चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए। आज हम करेंगे चैप्टर नंबर सिक्स हमारा Lines and Angles class ninth है। Exercise six point one N C E R T का न्यू एडिशन, ठीक है, जो न्यू एडिशन है NCERT का जो रिसेंटली आया है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है इसमें, इन फिगर 6.13, फिगर आप देख सकते हैं, Lines A B and C D intersect at O. Line A B मतलब ये लाइन ए बी है और ये लाइन सी डी है, दोनों लाइन इंटरसेक्ट कर रही हैं, ठीक है, ओ पे। If angle A O C plus angle B O E हमारा मिला के 70 है। ए ओ सी की तरह ए ओ सी मतलब ये वाला एंगल और मिला के B O E, B O E मतलब ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल मिला के कितने हैं हमारे 70 डिग्री हैं। बी ओ डी आपका 40 डिग्री है, बी ओ डी किधर है, बी ओ डी ये आपका 40 डिग्री है, बी ओ डी, ठीक है। ये एंगल आपको बनाना आता होगा, बी ओ डी को मैं डी ओ बी भी बोल सकता हूँ, बी ओ डी बोलूँ या डी ओ बी बोलूँ। एंगल कैसे बनाते हैं जिसको नहीं पता बता देता हूँ, वैसे आप नाइन्थ क्लास में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। दो लाइनें आके जहां मिल, जिस पॉइंट पे मिलती हैं उस पॉइंट पे एंगल बनता है। तो मान लीजिए इसका नाम है ए, ये है ओ, ये है बी, तो एंगल कहाँ बन रहा है, ये दोनों, ये, ये लाइन और ये लाइन बेसिकली इस पॉइंट पे आके मिल रही है, ठीक है। तो एंगल यहाँ बनेगा, तो इस एंगल का नाम क्या होगा, इस एंगल का नाम या तो आप ऐसे लिखोगे ए ओ बी लिखोगे या इसको लिखोगे बी ओ ए, यहाँ से आ जाओ या यहाँ से आ जाओ, वो आपका बीच में ही रहेगा, ठीक है। अब मान लीजिए मैंने यहाँ पे ऐसे कर दिया, ट्रायंगल बन गया। अब मैं मान लीजिए मैं इस एंगल की बात कर रहा हूँ, मान लो मैंने यहाँ पे एंगल बनाया है, यहाँ पे एंगल बनाने का मतलब है कि ये रहा पॉइंट, मतलब ये लाइन और ये लाइन दोनों मिली हैं इस पॉइंट पे, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसका, इस एंगल का नाम क्या होगा, इसका B A O, B A O या फिर ओ ए बी। तो इस पॉइंट पे क्या है ए, तो ए हमेशा बीच में आएगा। इसी तरीके से ये बी पे एक पॉइंट है, तो अगर यहाँ पे एंगल बन रहा है तो ए बी ओ या फिर ओ बी ए, ये एंगल होता है। कुछ बच्चों को समझ में नहीं आता, कंफ्यूज होते हैं, इसलिए मैंने बता दिया। तो जब हमने बात की फॉर एग्जांपल ए ओ सी किधर है, ए ओ सी, ठीक है, बी ओ ई किधर है, बी ओ ई, अच्छा सी ओ ई किधर है, सी ओ ई, ठीक है। अगर आपको ये समझ में आ गया तो आगे बढ़ते हैं इसको रब करने के बाद। अब देखिए क्वेश्चन करना है, तो क्वेश्चन करने से पहले सबसे पहले आपको लिखनी है, आपने लिख लिया यहाँ पे क्वेश्चन वन, ठीक है, आपने लिख लिया गिवन। क्वेश्चन को अच्छे से आपको रिप्रेजेंट करना आना चाहिए बच्चों। पहले आप क्या लिखेंगे गिवन। गिवन में क्या, जो क्वेश्चन आपको दिया गया मोटा मोटा, पूरा क्वेश्चन नहीं उतारना, मोटा मोटा वो लिख लीजिए। आप क्या लिखोगे, आप लिख दो मोटा मोटा angle A O C plus angle B O E, B O E, ये आपको दिया गया है 70 डिग्री, तो मोटा मोटा आपने ये लिख दिया। इसके बाद आपको दिया गया है एंगल बी ओ डी, ये आपको दिया गया है 40 डिग्री, तो आपने ये लिख दिया। इसके बाद आपको मोटा मोटा आपने लिख दिया, ठीक है बस। इसके बाद आपको लिखना है टू फाइंड, मतलब आपको निकालना क्या है, इसने बोला ना फाइंड करो, तो टू फाइंड आप लिख दीजिए, गिवन हो गया, ये टू फाइंड हो गया। टू फाइंड में निकालना है आपको angle B O E, angle B O E किधर है, बी ओ ई, मतलब आपको ये वाला एंगल निकालना है, ये वाला, ठीक है। और आपको निकालना है एंगल और आपको निकालना है एंड रिफ्लेक्स। ये सब क्या होता है, टेंशन की ज़रूरत, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, मैं आपको सब बताऊंगा। सी ओ ई, सी ओ ई ये आपको निकालना है, ठीक है। फिर यहाँ से आप करेंगे सॉल्यूशन अपना, यहाँ से आप क्या करेंगे, सॉल्यूशन करेंगे। सबसे पहले इसने बात की थी क्वेश्चन में intersect, A B and C D intersect at O. सबसे पहले इंटरसेक्टिंग लाइन क्या होती है, दो लाइन है, जब वो दोनों लाइन एक दूसरे को कट करती है तो इंटरसेक्टिंग लाइन बन जाती है, ठीक है। ये भी इंटरसेक्टिंग लाइन है, यहाँ पे कट कर रही है, ठीक है, इंटरसेक्टिंग लाइन, ये तो हो गई इंटरसेक्टिंग लाइन, कैसे भी हो सकती है, ठीक है। तो ये इंटरसेक्टिंग लाइन आपको आ गई, आगे बढ़िए, इसको रब कर देते हैं। अब देखिए बच्चों, एक होता है हमारा लीनियर पेयर, जो आपको इस वाली एक्सरसाइज में काफ़ी यूज होगा। तो लीनियर पेयर कैसे बनता है मैं आपको बता देता हूँ, जिन बच्चों को पता है अच्छी बात है, जिनको नहीं पता रिवीजन हो जाएगा। देखिए सॉरी, जिनको नहीं पता उनको समझ में आ जाएगा, जिनको पता उनको रिवीजन हो जाएगा, ठीक है, माफ़ी चाहता हूँ। चलिए, ये हो गया हमारा ए, ये हमारा ओ, ये हमारा B. For example linear pair मतलब एक सीधी लाइन, ठीक है, मतलब यहाँ पे मान लीजिए एंगल बनता है, मान लीजिए, ठीक है। अब मान लीजिए ये लाइन आ रही है, ठीक है, मान लीजिए ये लाइन आ रही है, ठीक है। तो लीनियर पेयर में क्या होता है, एक सेमी सर्कल बनता है। क्या बनता है, सेमी सर्कल। अब मान लीजिए मैं यहाँ पे लीनियर पेयर की बात करूँ तो मान लीजिए ये एंगल वन है, ये एंगल टू है, ये एंगल थ्री है। तो यहाँ पे angle one plus angle two plus angle three बनाएगा लीनियर पेयर, मतलब कि इन तीनों का सम वन एट्टी होगा। तो लीनियर पेयर में क्या होता है कि हम एक सेमी सर्कल बनाते हैं। अब वो सेमी सर्कल जब वो बनता है ना, तो उस सेमी सर्कल को बनने में जो भी उसमें उसके अंदर इंक्लूडेड है उन सबको प्लस करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल जब मैंने ये सेमी सर्कल बनाया तो इसमें वन भी शामिल है, टू भी शामिल है, थ्री भी शामिल है, ठीक, वन का इतना हिस्सा शामिल है, टू का इतना हिस्सा, थ्री का इतना हिस्सा, तीनों शामिल है, ठीक है। और जिस लाइन के ऊपर लीनियर पेयर बनता है, याद रखना है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ से लीनियर, इस लाइन के ऊपर, इस लाइन के ऊपर लीनियर पेयर बन रहा है, ठीक है। तो एक एंड यहाँ होगा, उसी लाइन पे सेमी सर्कल बनेगा, मतलब उसी लाइन के ऊपर दो पॉइंट आएंगे उस सेमी सर्कल के, एक पॉइंट यहाँ पे, एक पॉइंट यहाँ। मान लो यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ पे आया, यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ पे आया, ये होता है हमारा लीनियर पेयर, ठीक है। ये समझ में आ गया। अब आगे बढ़िए, इसको रब करते हैं। अब देखिए बच्चों, हमें बार बार एंगल लिखने की झंझट से अगर हमें बचना है कि बार बार एंगल ही लिखते रहेंगे B O D C O D, ठीक है, आपको क्या करना है, नाम डाल दो सबको, इसको वन बोल दो, इसको है ना, ये एक एंगल देखो ये बन रहा है, इसको टू बोल दो, इसको थ्री बोल दो। ये एंगल नहीं है, ये एंगल के नाम है। जब भी आप एंगल लिखोगे ना तो उसके, उसके ऊपर डिग्री डाल देना। क्या डाल दोगे, जैसे अगर मान लो यहाँ पे टेन, तो टेन डिग्री, तो समझ में आ जाएगा एंगल है। ये एंगल के नाम है, इसको एंगल वन, इसको एंगल टू, इसको एंगल थ्री, ये है, इसको एंगल फोर बोल देते हैं। अगर कुछ और आगे बनाना होगा तो उसको हम एंगल फाइव बोल देंगे। अब देखिए सबसे पहले मुझे निकालना क्या है, बी ओ ई। तो बी ओ ई है किधर, बी ओ ई मतलब मेरे को एंगल थ्री निकालना है, और मेरे पास एंगल थ्री नहीं है, मेरे पास वन और थ्री, ए ओ सी मतलब वन, ठीक है, ए ओ सी मतलब क्या है वन, तो मेरे पास वन और थ्री मिला के सेवेंटी डिग्री है। देखो ए ओ सी, ए ओ सी मतलब वन, ठीक है, और ई ओ बी या फिर बी ओ ई मतलब थ्री, तो मेरे पास वन प्लस थ्री कितना है, वो मेरे पास सेवेंटी डिग्री है। तो देखो हम निकालेंगे कैसे, हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम कुछ कर सकते हैं, हम सबसे पहले एंगल निकाल लेते हैं टू, एंगल टू निकाल लीजिए सी ओ ई। इसको निकालने का बेनिफिट क्या होगा? बेनिफिट ये होगा कि देखिए रिफ्लेक्स सी ओ ई निकालना है आपको, ठीक है। मैं आपको एक एक स्टेप समझाता हूँ कि आप कंफ्यूज ना हो जाओ। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, आपको लिखना है सॉल्यूशन में सबसे ईजी, आपको लिखना है angle one plus angle two plus angle three equals to one eighty degree. Reason आप लिखोगे यहाँ पे, रीजन लिखना जरूरी है बच्चों, लीनियर पेयर, ठीक है। लीनियर पेयर बन रहा है, ध्यान दो। देखो ये सीधी लाइन है, इस लाइन के ऊपर दो पॉइंट आ रहे हैं, एक पॉइंट ये रहा, एक पॉइंट ये रहा, और ये पूरा सेमी सर्कल बना रहा है। तो इस सेमी सर्कल को बनने के लिए कौन कौन शामिल है, वन टू थ्री शामिल है, ठीक है। आप डॉट डॉट देखो, ऐसे dot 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 देखो, ये देखो ऐसे पूरा आ रहा है, तो वन टू थ्री तीनों शामिल है। अब मुझे दिया हुआ है A O C plus B O E, मतलब angle one plus angle three मुझे दिया हुआ है, इस angle one plus angle three मुझे दिया हुआ है सेवेंटी डिग्री। तो मैं इसको पहले ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है। आप यहाँ पे लिख दीजिए angle one plus angle three plus angle two equals to one eighty degree. ऐसे भी लिख सकता हूँ, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। मैंने कुछ नहीं करा, बस मैंने ऐसे लिख दिया। अब ये कितना है मेरा सेवेंटी डिग्री है, ठीक है, plus angle two equals to one eighty degree. So angle two कितना आ जाएगा, वन एट्टी में से आपने माइनस कर दिए सेवेंटी, तो ये आ जाएगा आपका जीरो में से जीरो गए जीरो, एट में सेवन गया वन, ये आ जाएगा आपका वन, वन वन जीरो डिग्री आपका आ गया एंगल टू, ठीक है। तो एंगल टू आपका है क्या, तो एंगल टू और आखिरी में आंसर वही निकाल के आना है, आखिरी में लिख दो आप एंगल टू क्या है आपका सी ओ ई है बेसिकली, और सी ओ ई आपका आ गया वन वन जीरो डिग्री। अच्छा, यहाँ से हम एक काम कर सकते हैं, हमें निकालना, निकालना था रिफ्लेक्स ऑफ सी ओ ई। एक चीज़ सीखिए, कभी भी आपको किसी भी एंगल का रिफ्लेक्स निकालना है, सबसे पहले वो एंगल निकाल लीजिए। फॉर एग्जाम्पल रिफ्लेक्स निकालना है, रिफ्लेक्स एंगल सी ओ ई हमें फाइंड आउट करना है, तो एंगल सी ओ ई निकाल लीजिए, हमने निकाल लिया। अगर ये बोलता है क्वेश्चन में रिफ्लेक्स बी ओ ई निकालो, तो पहले हम बी ओ ई को फाइंड आउट करते हैं। अब रिफ्लेक्स सी ओ ई कैसे निकालते हैं वो सीखिए। रिफ्लेक्स एंगल सी ओ ई आपको निकालना है ना, तो आपको लिखना है यहाँ पे 360, क्योंकि एक कंप्लीट एंगल कितना होता है 360, मतलब ये पूरा कंप्लीट एंगल होता है 360। आपको 360 में से माइनस करना है एंगल सी ओ ई, दोबारा से जिसका रिफ्लेक्स निकालना है वो माइनस करना है। रिफ्लेक्स सी ओ ई तो थर्टी थ्री सिक्सटी में से हर बार कुछ भी हो जाए हर बार ऐसे ही करना है। थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी में से आपको माइनस करना है एंगल सी ओ ई। अगर मैं बोल, अगर मैं निकालता reflex A O C for example, तो 360 माइनस एंगल ए ओ सी में लिखता, ठीक है। तो चलिए आगे करते हैं, थ्री सिक्सटी सी ओ ई कितना है वन वन जीरो है, वन वन जीरो डिग्री, ठीक है। तो मेरा जो रिफ्लेक्स एंगल था ये मेरा कितना आ गया, यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ, अगर आपको दिखे तो ये आ जाएगा मेरा बच्चों, चलो नीचे लिख देता हूँ, ठीक है। ये मेरा आ जाएगा यहाँ पे कितना आ जाएगा, जीरो में से जीरो गए जीरो, छः में से एक गया पाँच, जीरो में से जीरो गया जीरो, छः में से एक गया पाँच, तीन में से एक गया दो, ढाई सौ। ये मेरा क्या आ गया, ये मेरा आ गया रिफ्लेक्स सी ओ ई। तो हमारा पहले रिफ्लेक्स सी ओ ई आ गया, ठीक है। अब हम निकालेंगे एंगल बी ओ ई, ठीक है। तो इसको हम रब कर देते हैं, फिर हम एंगल बी ओ ई निकालेंगे।
चलिए बच्चों, अब हमें निकालना है एंगल बी ओ ई। देखिए बी ओ ई निकालना है ना, आप ध्यान दीजिए, बी, बी ओ ई मतलब एंगल थ्री निकालना है। हमारे पास एंगल थ्री नहीं है, कंफ्यूज मत होना, हमारे पास एंगल वन प्लस एंगल थ्री है। अब क्या करना है, ये वाला एंगल आपके पास है, यस, ये वाला एंगल आपके पास है, यस, ये अभी आपने निकाला था सी ओ ई, ठीक है, और ये वाला जो एंगल है आपके पास फोर, ये आपको गिवन है, देखो B O D, B O D मतलब एंगल फोर, ये आपको गिवन है, ठीक है। अब आप ध्यान दो, अब देखो ये भी तो एक स्ट्रेट लाइन है ये, अब यहाँ पे देखिए एक डॉट ये रहा, एक डॉट ये रहा, मतलब यहाँ पे भी एक सेमी सर्कल बनेगा, देखो ऐसे ये एक सेमी सर्कल बनेगा, और इस सेमी सर्कल के अंदर कौन कौन आ रहा है, टू आ रहा है, थ्री आ रहा है, फोर आ रहा है, तो टू थ्री फोर क्या मिल गए, लीनियर पेयर बन गए। तो हम यहाँ पे लिखेंगे angle two plus angle three plus angle four, ये आपका होता है वन एटी डिग्री। इसको क्या बोलेंगे, ब्रैकेट में आपको लिखना, लिखना पड़ेगा रीजन लीनियर पेयर, ठीक है। ये तो हो गया आपका लीनियर पेयर। अब देखिए बच्चों एंगल टू हमारा कितना आया था, if you remember angle two हमारा कितना आया था, मैं खुद ही भूल गया, मैंने रब कर दिया था, पीछे देखना पड़ेगा कितना आया था एंगल टू हमारा बच्चों, मैं तो रब करके भूल गया। यहाँ पे सिक्स पॉइंट वन है ना, पीछे दिया हुआ है क्या, पीछे सिक्स पॉइंट वन का फर्स्ट दिया हुआ है थर्टी और टू फिफ्टी, मतलब कि वो नहीं दिया हुआ, टू फिफ्टी हमारा ठीक था रिफ्लेक्स ऑफ ये, तो ठीक है ना। थ्री सिक्सटी में से टू फिफ्टी माइनस कर देते हैं, जीरो छः में बाद एक, एक सौ दस आया था हमारा, ठीक है, एक सौ दस आया था तो भूल ही गया था, कोई बात नहीं, एक सौ दस, तो यहाँ पे लिख दो एक सौ दस डिग्री प्लस एंगल थ्री कितना है बच्चों, ये तो आपको निकालना है, बी ओ ई निकालना है ना आपको, देखिए बी ओ ई निकालना है, ये एंगल थ्री है। बी ओ डी कितना है, बी ओ डी मतलब एंगल चार, सॉरी हाँ ये एंगल चार, तो एंगल चार हमारा कितना है, एंगल चार हमारा है forty degree equals to one eighty degree. तो ये कितना हो जाएगा, दोनों को प्लस कर लो, one fifty degree plus angle three equals to one eighty degree, ठीक है। सो एंगल थ्री आप निकाल देंगे यहाँ से, वन एट्टी माइनस वन फिफ्टी, तो ये आपका आ गया थर्टी डिग्री। और एंगल थ्री मतलब angle B O E, angle B O E, ये है आपका थर्टी डिग्री, ये आपका आंसर हो गया बच्चों, ठीक है। हमने एंगल बी ओ ई निकाल दिया बाद में, और रिफ्लेक्स एंगल सी ओ ई हम पहले ही निकाल चुके थे। क्वेश्चन नंबर टू देखिए बच्चों, फिगर आपके सामने है, मैं क्वेश्चन एक बार पढ़ देता हूँ। In figure six point one four lines X Y and M N intersect at O if angle P O Y ninety degree and A ratio B two ratio three है, फाइंड सी। सबसे पहले क्या करेंगे, क्वेश्चन आ गया आपके सामने, आपको समझ में नहीं आ रहा, आपको नहीं पता क्या करना है, जो आपको आता है आप सबसे पहले लिख लीजिए गिवन। जो गिवन है वो तो आपको आता है ना, तो आप पहले लिख लीजिए गिवन। गिवन क्या है आपका, गिवन है आपका एंगल पी ओ वाई, ये दिया हुआ है आपको नाइन्टी डिग्री, ठीक है, आपने पी ओ वाई लिख लिया। और आपको दिया हुआ है ए रेशियो बी, ये कितना दिया हुआ है आपको, ये आपको दिया हुआ है टू रेशियो थ्री, और आपको निकालना है टू फाइंड, यहाँ पे लिख लीजिए आप टू फाइंड।
टू फाइंड में आपको निकालना है सी, ठीक है, ये आपको सी निकालना है। अब यहाँ पे लिख लीजिए आप सोल्यूशन। अब देखिए बच्चों, सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था, इंटरसेक्टिंग लाइन यहाँ पे भी बात की गई है, तो इंटरसेक्टिंग लाइन आप समझ गए कि मतलब ये वाली लाइन, इसने क्या बोला है, X Y and M N, मतलब कि ये जो लाइन है, ये लाइन और ये लाइन इंटरसेक्ट कर रही है। अच्छा, यहाँ पे आ गया रेशियो वाला क्वेश्चन। अगर मैंने जो जिन, जो बच्चा मेरी वीडियो देखता रहता है उसको पता होगा, जब भी रेशियो वाला क्वेश्चन आता है तो मैं आपसे एक लाइन लिखवाता हूँ। अच्छा, रेशियो वाला क्वेश्चन किसी भी चैप्टर में से आए, जब कभी भी मैथ्स में या जब कभी भी आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करना है और उसमें रेशियो वाला क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, तो मेजोरिटी ऑफ द टाइम्स आपको ये लाइन, ये स्टेटमेंट आपको रट लेनी है, ये आपको लिखनी है। वो क्या है, वो है आपका let common ratio be X. आपको कॉमन रेशियो को एक्स मान लेना है, कुछ भी मान सकते हो, वेरिएबल है, मतलब ए बी सी डी कुछ भी मान सकते हो, मैंने एक्स मान लिया, ठीक है। अच्छा, अब देखिए, अच्छा आप क्या करेंगे, ए रेशियो बी आप था ना, अब देखिए ए रेशियो बी आपको दिया गया है टू रेशियो थ्री, तो ये जब हम एक्स मानते हैं ना तो उसके बाद जो रेशियो दी गई होती है उसको हम ऐसे लिख देते हैं, hence A equals to two X and B equals to three X. A पहले नंबर पे टू एक्स, बी दूसरे नंबर पे, ये दूसरे नंबर पे, ये थ्री एक्स। ये आपने रटे रटाए स्टेप्स करने हैं बार बार, ठीक है। जब आपने ये स्टेप्स कर दिए ना, अब इसके बाद देखिए बच्चों ध्यान दीजिए, ये कितना है, ये क्वेश्चन में बताया है नाइन्टी है पी ओ वाई। अच्छा पी कहाँ है मेरा, पी मेरा यहाँ पर है, पी ओ वाई, ये मेरा नाइन्टी है। अगर एक क्वेश्चन में नहीं भी बताता ना, तो अगर आप फिगर देखोगे बुक में, मैंने तो थोड़ा ठीक से नहीं बनाया, बुक में फिगर देखो तो बुक में देखो ऐसे बना हुआ है, ये नाइन्टी का साइन होता है, ऐसे बना हो, ऐसे बना हो, मतलब एक कर्व की, कर्व की शेप में नहीं है, ऐसे ऐसे, तो ये नाइन्टी होता है, ठीक है। आप समझ जा रहे हैं कि नाइन्टी है। अब बच्चों आप ध्यान दो, क्या मेरा एंगल, क्या मेरा A plus B plus ninety मेरा लीनियर पेयर नहीं बन रहा? देखिए ये लाइन है पूरी एक्स वाई एक स्ट्रेट लाइन है। अब देखिए एक्स एक पॉइंट ये रहा एक्स पे, एक पॉइंट ये रहा एक्स वाई लाइन पे। अब इस देखो ये एक, एक सेमी सर्कल बनेगा, अगर मैं यहाँ पे बनाना चाहूँ तो एक सेमी सर्कल बनेगा, और इस सेमी सर्कल के अंदर कौन कौन शामिल है, बी ए नाइन्टी सब शामिल है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे B plus A plus ninety degree, ठीक है, ये आपका हो जाएगा वन एट्टी डिग्री। यहाँ पे है लीनियर पेयर, मैंने आपको बताया था सिक्स पॉइंट वन में आपको लीनियर पेयर पे ज़्यादा फोकस करना है, ढूंढना है कहाँ लीनियर पेयर बनेगा, पहले एक स्ट्रेट लाइन ढूंढनी है, उसके ऊपर फिर आपको लीनियर पेयर ढूंढना है, ठीक है। चलिए बी कितना है, बी की जगह हम डालेंगे थ्री एक्स, तो डाल दीजिए थ्री एक्स, ए की जगह डाल दीजिए टू एक्स, नाइन्टी की जगह डाल दीजिए नाइन्टी, ये हो जाएगा आपका वन एट्टी डिग्री, ठीक है। अभी कितना हो जाएगा, फाइव एक्स हो जाएगा बच्चों, ये five x plus ninety equals to one eighty degree. So five x कितना हो जाएगा, वन एट्टी, नाइन्टी को बॉर्डर पार कराइए तो ये हो जाएगा आपका नाइन्टी। अब यहाँ से आपको निकाल लीजिए एक्स, फाइव बॉर्डर पार करके कहाँ जाएगा, नाइन्टी के नीचे जाएगा, डिवाइड कीजिए पाँच एक कम पाँच, पाँच अट्ठे चालीस, तो एक्स कितना आ गया आपका, एक्स आ गया आपका वन एट। थोड़ा यहाँ से हटा के लिख देते कहीं और, हो सकता है कि आपको दिखे ना। तो हमारा ये जो एक्स था, एक मिनट, ठीक है, तो हमारा यहाँ पे एक्स कितना आ गया बच्चों, हमारा एक्स आ गया यहाँ पे 18, हमारा ये एक्स आ गया। अब हमारा जब एक्स आ जाएगा, अब आपको निकालना क्या, आपको सी निकालना है। सी क्या है बच्चों, सी, सी यहाँ पे बना हुआ है, ये है सी बच्चों, सी बुक में देखो ये सी है। अब हमें सी निकालना है बच्चों, ध्यान दो, एक लाइन इसने बोली थी हमें क्वेश्चन में एक्स वाई एक लाइन है, तो हमने एक्स वाई पे बना दिया लीनियर पेयर। दूसरी इसने लाइन क्या बोली है, एम एन। आपको दो लाइनें ढूंढनी होती हैं और इसने देखो क्वेश्चन में दो लाइन दे रखी हैं, ठीक है। इसने क्या बोला था, X Y and M N intersect, तो एक्स वाई पे बना दिया लीनियर पेयर। दूसरी लाइन कौन सी है इसमें, एम एन। तो अगर क्वेश्चन में मेंशन है कि एक लाइन है और लाइन पे सेमी सर्कल बन रहा है तो लीनियर पेयर बन जाएगा, लाइन होना ज़रूरी है। अब एम एन एक लाइन है, ठीक है, उस पर लीनियर पेयर बन सकता है, बन सकता है कैसे, यहाँ देखिए, अगर मैं इसको ऐसे यहाँ से चलूँ और ऐसे घूम के मैं वापस यहाँ पे आ जाऊँगा, इस लाइन के ऊपर दो पॉइंट मिल जाएंगे, एक पॉइंट गिरा एक पॉइंट गिरा, लीनियर पेयर, ये सेमी सर्कल बन जाएगा एम एन के ऊपर। जब ये सेमी सर्कल बनेगा बच्चों तो इसमें क्या क्या शामिल है, इसमें बी और सी शामिल है, राइट। तो इसको मैं यहाँ पे लिखूँगा, कैसे लिखूँगा यहाँ पे, लेकिन मैं पहले एक काम कर लेता हूँ, क्या काम कर लेता हूँ देखिए, क्योंकि मुझे अब बी चाहिए होगा, ए की मुझे ज़रूरत नहीं है, तो मुझे बी की ज़रूरत है। तो बी कितना था मेरा, बी था मेरा थ्री एक्स, यहाँ पे देखिए, तो थ्री मल्टीप्लाई एक्स की जगह पे मैं क्या डालूंगा, एक्स मेरा आया अठारह, अठारह डालूंगा। अब इसको सॉल्व कीजिए, तीन अट्ठे चौबीस का चार, दो कैरी तीन एक कम तीन, दो पाँच, फिफ्टी फोर डिग्री आ गया मेरा बी। अब मैं बोल दूँ, बोल दूंगा B plus C equals to one eighty degree है, ये किससे है, लीनियर पेयर से है। अब मेरा बी कितना है, फिफ्टी फोर है degree, C equals to one eighty degree, तो सी कितना हो जाएगा, वन एट्टी में से फिफ्टी फोर को आप माइनस कर दीजिए, दस में से चार गए तो बचेगा आपका छः, सात में से पाँच गए तो बचेगा आपका दो, आ गया टू डिग्री लगा दीजिए, C equals to one twenty six degree, ये आपका सी आ गया और आपको यही तो निकालना था, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। इस तरीके से आप क्वेश्चन नंबर टू को कर देंगे सॉल्व। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए बच्चों, इन फिगर 6.5 फिगर आपके सामने है, एंगल पी क्यू आर बराबर है एंगल पी आर क्यू के, then prove that angle P Q S बराबर है पी आर टी के। देखिए कैसे करेंगे, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। आपको क्या करना है, क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आया कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको लिखना है गिवन, ठीक है। जो मैंने आपको सिखा दिया वो स्टेप्स आप लेते चलिए, ऑटोमेटिकली गिवन और गिवन लिखने से, मतलब क्वेश्चन में जो दिया गया है वो लिखने से क्वेश्चन अपने आप माइंड में बैठ जाता है। देखिए गिवन लिख लेते हैं, गिवन क्या है, angle P Q R, P Q R बराबर है एंगल पी आर क्यू के, P R Q, P Q R किधर है, ये है पी, इसको वन बोल देते हैं, और ये कौन सा है, P R Q, P R Q इसको टू बोल देते हैं, ठीक है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, और एंगल वन बराबर है एंगल टू के, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आगे क्या दे रखा है, टू प्रूव, यहाँ पे टू फाइंड नहीं है, टू प्रूव है, ध्यान देना है कहाँ पे फाइंड लिखना है, कहाँ पे टू प्रूव लिखना है, इन सब चीज़ों का ध्यान देना है। टू प्रूव क्या है बच्चों, P Q S, एंगल पी क्यू एस बराबर है एंगल पी आर टी के। P R T, P Q S की तरह पी क्यू एस मतलब ये वाला एंगल, इसको हम तीन बोल देते हैं। पी आर टी के मतलब ये वाला एंगल, इसको हम एंगल फोर बोल देते हैं। बच्चों वाला खेल है, ठीक है। अब हम करेंगे प्रूफ, क्या करेंगे, तो हम इसको प्रूफ, इसको इनको प्रूफ देंगे, ठीक है। चलिए प्रूफ करेंगे, इनको प्रूफ देंगे। देखिए बच्चों, अब आप ध्यान दीजिए, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं है, बच्चों वाला क्वेश्चन है। लीनियर पेयर आपको समझ में आ गया, इस एक्सरसाइज में हम लीनियर पेयर पर फोकस कर रहे हैं। हमारी एक लाइन है सीधी, दिख रही है आपको, ये सीधी लाइन दिख रही है आपको, ठीक है, एस टी आपको एक सीधी लाइन दिख रही है। अब क्या करेंगे देखिए, क्या मेरा वन और थ्री मिला के मेरा लीनियर पेयर नहीं है, एक सीधी लाइन के ऊपर ये ऐसे नहीं है, थ्री और वन, बताइए नहीं है, बिल्कुल है। तो मेरा वन प्लस एंगल थ्री कितना है, लीनियर पेयर, तो कीजिए, करते जाइए बस। क्या करेंगे आप, angle one plus angle three equals to one eighty degree. Reason क्या है, लीनियर पेयर। जो आपने यहाँ पे किया है वो यहाँ पे भी कर दो, टू प्लस फोर का, ये भी तो ऐसी है, ये क्या है, ये भी वन एट्टी डिग्री है, इसको क्या बोलेंगे, लीनियर पेयर, लीनियर पेयर। अब एक काम कीजिए, इसको बोल दीजिए ये आपकी इक्वेशन वन है, इसको बोल दीजिए ये आपकी इक्वेशन टू है, ठीक है। दो इक्वेशन आपको मिल गई। अब आप एक ध्यान दीजिए बच्चों, अगर दो इक्वेशन हमारे सामने हैं, उन दोनों इक्वेशन की राइट हैंड साइड बराबर है तो उनकी लेफ्ट हैंड साइड भी बराबर होती है, या फिर उनकी लेफ्ट हैंड साइड बराबर है तो उनकी राइट हैंड साइड भी बराबर होती है। ये होता है लॉजिक, ठीक है। तो यहाँ पर जो दो इक्वेशंस हैं, इनकी दोनों की क्या बराबर हैं, इन दोनों की राइट हैंड साइड बराबर है, इसका मतलब इनकी जो लेफ्ट हैंड साइड है वो भी बराबर होंगी। तो हम यहाँ पे अभी लाइन लिखेंगे, हम बोलेंगे बाय वन, नॉट वन, आप बोलो इक्वेशन वन बोल दो, है ना, by equation one and equation two, ये बस आपको लिखना और कुछ नहीं करना, ठीक है। एंगल वन प्लस, देखो ध्यान देना, angle one plus angle three equals to कितना है, वन एट्टी है ना। अब वन एट्टी की जगह मैं ये लिख रहा हूँ क्या, angle two plus angle four, या तो ऐसे समझ लीजिए भाई ये मेरा वन एट्टी के बराबर था तो वन एट्टी की जगह मैं ये लिख रहा हूँ, ये देखो इसकी जगह मैं वन एट्टी लिख सकता हूँ, इसी जगह मैं वन एट्टी लिख सकता हूँ। तो बेसिकली हुआ ये, सिंपल सा लॉजिक समझ लीजिए, दो इक्वेशन है जिनको आप कंपेयर कर रहे हो, तो जब भी आप दो इक्वेशन को कंपेयर करते हो तो अगर उनकी राइट हैंड साइड बराबर है तो उनकी लेफ्ट हैंड साइड्स भी बराबर होती हैं, या फिर उनकी लेफ्ट हैंड साइड्स बराबर है तो उनकी राइट हैंड साइड्स भी बराबर होती हैं। वेरी सिंपल लॉजिक, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। अब देखिए बच्चों, अब देखिए बच्चों, अब हम क्या करेंगे, अब हम एक काम करेंगे, इसको करने से पहले हमें कुछ करना चाहिए था, बट एनीवेज कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब हम कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, हमें बराबर करना है एंगल थ्री बराबर करना है एंगल फोर के, मतलब P Q S, angle three हमें एंगल फोर के बराबर करना है। यहाँ पे लिख भी देते हैं छोटा सा, और एंगल थ्री बराबर है एंगल फोर, ये मैं प्रूव करना है, ठीक है। तो अगर मैं एंगल वन और एंगल टू एंगल वन और एंगल टू को कट कर दूँ, कैसे सर? देखो ऐसे, एंगल थ्री प्लस, है ना, चलो एंगल वन पहले था, angle one plus angle three equals to angle two plus angle four है। अब मैंने यहाँ पे कट करके दिखा दिया इनको, और यहाँ पे क्या लिखूंगा, क्योंकि इसने गिवन दिया हुआ है एंगल वन बराबर है एंगल टू के, ठीक है। ये देखिए गिवन में क्या है, एंगल वन एंगल टू के बराबर है, बराबर का मतलब क्या है, सेम है। जब भी आपके पास, अ, बीच में इक्वल्स टू का साइन है, लेफ्ट हैंड साइड है, राइट हैंड साइड है, और दोनों चीज़ बराबर तो कट जाती है। देखो बच्चों ऐसा नहीं होता क्या, two plus x equals to two plus y, तो अगर ये टू को आप वहाँ बॉर्डर पार कराओ मान लो फॉर एग्जाम्पल, तो बॉर्डर पार करके माइनस का हो जाएगा। अब प्लस का टू माइनस का टू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो एक्स कितना हो जाएगा, वाई के बराबर हो जाएगा। ये ना करके आप ऐसे काट दो ना इसको, एक्स वाई के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो क्या होता है बेटा, ऐसे कट जाता है। एंगल वन और एंगल टू बराबर है, मतलब कि मैं एंगल वन की जगह एंगल टू भी लिख सकता हूँ और एंगल टू की जगह एंगल वन भी लिख सकता हूँ, मतलब बेसिकली मैं बराबर है ना, सेम है। इक्वल, अगर एंगल वन पचास डिग्री है तो एंगल टू भी पचास डिग्री है, तो ऐसे कैंसिल हो जाता है। तो मैंने कैंसिल कर दिया। कैंसिल करने के बाद क्या बचा मेरा, एंगल थ्री मेरा एंगल फोर के बराबर बचा। अब एंगल थ्री क्या था मेरा बेसिकली, और एंगल पी क्यू एस बराबर है एंगल पी आर टी। ये मुझे प्रूव करना था, हैंस प्रूव्ड, ठीक है। बच्चों वाला क्वेश्चन था, हमने पूरा कर लिया। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए बच्चों, इन फिगर 6.16 आपके सामने फिगर है, थोड़ी छोटी सी बनाई है, बुक में बहुत अच्छी दी है, बुक में भी देख सकते हो आप। If x plus y W plus z है, ये वाई है, प्लस एक्स प्लस वाई आपका डब्ल्यू प्लस जी है, then prove that A O B is a line. हमें प्रूव करना है ए ओ बी एक लाइन है। पहले हमने गिवन लिख लिया, ठीक है। कोई गिवन क्या है मेरा, एक्स प्लस वाई बराबर है डब्ल्यू प्लस जी के, और मुझे टू प्रूफ क्या करना है, टू प्रूफ करना है A O B is a line. आपको लगेगा सर ए ओ बी तो एक लाइन है, देखने में लग रहा है, देखने में लग रहा है, मुझे भी लग रहा है ए ओ बी एक लाइन है, लेकिन अगर इसने बोल दिया ए ओ बी एक लाइन प्रूव करो तो मैं प्रूव करना पड़ेगा, चाहे देखने में आपको लाइन लगे वो, ठीक है। तो यहाँ पे प्रूफ पे आ जाइए। देखिए बच्चे, अगर आप सोच रहे हो कि सर देखो जब ये ए ओ बी एक लाइन होती है, जब ए ओ बी एक लाइन है तो यहाँ पे जो एंगल बनता है ऐसे वन एंगल टू, तो बेसिकली एक लाइन है ना, तो एक लाइन के ऊपर जब एंगल बनता है ऐसे तो ये आपका वन एट्टी बनता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगर एक एक लाइन है तो यहाँ पे वन एट्टी बनता है, यहाँ पे आप कितनी भी लाइन डाल दो ऐसे आपका वन एट्टी बनेगा लीनियर पेयर से, ठीक है। दूसरा इसका उल्टा क्या होता है, अगर आपने किसी तरीके से साबित कर दिया कि यहाँ पे जो एंगल बन रहा है वो एंगल वन एट्टी बन रहा है, तो ऑटोमेटिकली ये आपकी एक लाइन बन जाती है। तो हम यहाँ पे वही करेंगे, कैसे करेंगे देखिए, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन तो रट लो, बहुत सिंपल है। क्या करना है आपको, पहले आपको लिखना है x plus y plus z plus W equals to three sixty degree. क्यों? ये पूरा एक सर्कल बनेगा मिला के, देखिए इस सबको ज्वाइन करते जाइए, मिला के सर्कल बनेगा, मतलब कंप्लीट एंगल, इसको बोलते हैं हम कंप्लीट एंगल। और कंप्लीट एंगल कितना होता है बच्चों, कंप्लीट एंगल आपका होता है थ्री सिक्सटी डिग्री। ये कंप्लीट एंगल हो गया। अब एक्स प्लस वाई की जगह एक्स प्लस वाई लिखिए, जी प्लस डब्ल्यू की जगह लिख दीजिए एक्स प्लस वाई, यहाँ पे हो जाएगा थ्री सिक्सटी। ये क्या करा सर आपने, देखिए एक्स प्लस वाई बराबर है डब्ल्यू प्लस जी के, तो एक्स प्लस वाई की जगह एक्स प्लस वाई, इसकी जगह मैंने क्या लिख दिया, डब्ल्यू प्लस जी मतलब W plus G, X plus Y मतलब एक्स प्लस वाई लिख दिया, ठीक है। आप चाहते तो आप एक्स प्लस वाई की जगह क्या, क्या लिख सकते थे, डब्ल्यू प्लस जी लिख देते, और यहाँ पे डब्ल्यू प्लस जी पहले से है, तो इस तरीके से आप इसको बना सकते थे। यहाँ पे ब्रैकेट में रीजन दे दो, एक्स प्लस वाई बराबर है आपका डब्ल्यू प्लस जी में। अब देखिए एक एक्स एक एक्स, दो एक्स हो गए, प्लस एक वाई एक वाई, दो वाई हो गए, कितना हो गया ये आपका थ्री सिक्सटी डिग्री हो गया। तो दो आपने कॉमन ले लिया तो ब्रैकेट में क्या बचा, एक्स प्लस वाई बचा, जो आपका है थ्री सिक्सटी डिग्री के बराबर। तो एक्स प्लस वाई कितना हो जाएगा बच्चों, दो को बॉर्डर पार करा लो तो थ्री सिक्सटी डिवाइडेड बाय टू, ये कितना हो गया वन एट्टी। इसका मतलब आपका एक्स प्लस वाई जो है वो आपका वन एट्टी डिग्री आ गया, और एक्स प्लस वाई देखो ये रहा, इसका मतलब ये पूरा एंगल आपका कितना आ गया, वन एट्टी आ गया। तो अगर ये पूरा एंगल वन एट्टी है, इसका मतलब ए ओ बी एक लाइन है, ठीक है, ये आपका वन एट्टी आ गया। तो जब आपका वन एट्टी आ गया तो आप लिख दोगे, यहाँ पे एक लाइन लिख दोगे आप, since X plus Y equals to one eighty degree, it means A O B is a line, ठीक है, बस खल्लास। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए बच्चों, इन फिगर 6.7 फिगर आपके सामने है, P O Q is a line, P O Q is a line, ray O R is perpendicular to line P Q, ray O R is perpendicular to P Q, वहां पे 90 बनेगा, ठीक है। O S is another ray lying between rays O P and O R, ये ओ एस एक दूसरी रे है जो ओ पी, ओ पी और ओ आर के बीच में है, ठीक है। आपको प्रूव करना है एंगल आर ओ एस बराबर है half of angle Q O S minus half minus angle P O S, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन है आपके सामने, तो यहाँ पे आपको बेसिकली करना क्या है, पहले हम लिख लेते हैं गिवन, ठीक है बच्चों। गिवन में क्या दिया, मोटा मोटा लिखेंगे बच्चों, और कुछ नहीं लिखना, मोटा मोटा एक सबसे पहले मोटा मोटा तो ये है ओ आर परपेंडिकुलर है पी क्यू के ऊपर, ठीक है, ओ आर परपेंडिकुलर है पी क्यू के ऊपर, ये हमारा सबसे मोटा मोटा हो गया, ठीक है। और बेसिकली आप टू प्रूव लिख लीजिए, गिवन में ज़्यादा नहीं लिखना, बस इतना लिख दो मोटा मोटा। टू प्रूव लिखना में एंगल आर ओ एस बराबर है half of angle Q O S, ठीक है, minus angle P O S, angle P O S, ये आपको प्रूव करना है, ठीक है। चलिए अभी क्या करना है हमें, अब हम प्रूफ पे आ जाते हैं। देखिए बच्चे क्या करना है आपको, बहुत ईजी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को कैसे करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो आपको फिगर दिख रही है ना, इस फिगर को मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये फिगर आप ऐसे बना लीजिए, ठीक है, अपने समझने के लिए। अभी ये जो लाइन जा रही है इस लाइन को बाद में बनाएंगे, ठीक है। ये आर है, ये ओ है, ये पी है, ये क्यू है, ये 90 है तो ये भी 90 होगा, ठीक है। कैसे देखिए, हम बोलेंगे एंगल, ये कौन सा एंगल है, ये वाला एंगल कौन सा है, P O R, angle P O R plus angle ये कौन सा है, ये पी ओ आर है, तो इसको क्या बोलेंगे, क्यू ओ आर बोलो या आर ओ क्यू बोलो, क्यू ओ आर बोलो या फिर आर ओ क्यू बोलो, एक ही बात है, ठीक है।
Q O R, ये आपका हो जाएगा 180 डिग्री, ठीक है। क्यों हो जाएगा, रीजन लिख देते हैं यहाँ पे, लीनियर पेयर की वजह से हो जाएगा। ये एक लाइन है, क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है, ये हमारा एक लीनियर पेयर हो गया। अच्छा, अब ये वाला एंगल हमें 90 देखो दिया गया है, ठीक है, तो वैसे कभी बहुत, वैसे बहुत सिंपल है, जब कभी आपको ये एंगल, ये परपेंडिकुलर लाइन दिखी नहीं 90, तो ऑटोमेटिकली ये भी 90 होता है ऑटोमेटिकली, ठीक है। लेकिन फिर भी चलिए आप लिख दीजिए, आप ऐसे निकाल लीजिए, पी ओ आर है ना हमारा, तो हम बोलेंगे angle P O R plus 90 equals to 180 degree. So angle P O R बराबर हो जाएगा 180 माइनस 90 इक्वल्स टू 90 डिग्री, ठीक है। ये समझ में आया आपको? तो आपका पी ओ आर कितना हो गया, 90 हो गया। तो बेसिकली ये 90 है तो ये भी 90 होगा, ऑब्वियसली बात है। अगर इसके ये एक लाइन है, इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर है, तो ये भी 90, ये भी 90, दोनों 90 होते हैं, ठीक है। मगर अगर मैंने निकाल के भी दिखा दिया, ठीक है, अगर जिस बच्चे को समझ में नहीं आता दोनों 90 क्यों होते हैं, तो आप ऐसे निकाल भी सकते हो लीनियर पेयर से। अब देखिए, अब आपको क्या करना है, अब आपको लिखना है angle P O R, P O R बराबर है एंगल पी ओ आर बराबर है angle Q O R, Q O R, bracket में लिख दो ईच 90, दोनों 90 है भाई, इसलिए बराबर है, दोनों 90 डिग्री है। अब यहाँ से हमारा खेल शुरू होता है। काफ़ी सिंपल था, आपने इस फिगर की जगह ये फिगर बनाई रफ में। अब रफ में क्या, आप चाहो तो इसको अपने फेयर में भी बना सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ऐसे बना लेना समझने के लिए। अब देखिए बच्चों, अब मैं पी ओ आर को मैं क्या लिख सकता हूँ, ये जो मेरा पी ओ आर है, मतलब पी ओ आर है, अब यहाँ पे देखिए पी ओ आर को मैं क्या लिख सकता हूँ, पी ओ आर को लिखने के बहुत सारे तरीके हैं। फॉर एग्जाम्पल पी ओ आर को मैं P O S plus S O R लिख सकता हूँ, दो मिला के तो पी ओ आर बनेंगे ना। फॉर एग्जाम्पल देखिए, ये है पी, ये है ओ, ये है आर, तो अगर मैं लिख, ये है हमारा एस, तो मैं इसको ऐसे लिखता हूँ P O S plus S O R, तब मेरा ये पूरा एंगल बन जाएगा। जब भी हम ऐसे दो एंगल को मिलाते हैं ना तो पूरा एंगल बन जाता है, ये लाइन गायब हो जाती है। ये मैं सोचना ये एस ओ कहाँ चला गया, देखो आपने इसको और इस वाले एंगल को प्लस करा तो आपका ये एंगल बनेगा, ये एंगल याद रखना, आपका ये एंगल बनेगा, ठीक है। आप दोबारा से अगर आपने ये एंगल लिया, इसमें ये एंगल प्लस किया तो आपका ये एंगल बनेगा। मतलब बेसिकली आपको क्या करना है, आपको एक स्टार्टिंग की लाइन लेनी है, एक एंड की लाइन लेनी है। जब आप प्लस करते हो तो स्टार्टिंग की और एंड की लाइन आपको लेनी है, ठीक है। तो देखिए पी ओ आर को मैं क्या लिख सकता हूँ, पी ओ आर को मैं P O S plus S O R लिख सकता हूँ, ठीक है। लेकिन हम लिखेंगे कैसे, आपको ध्यान देना है। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। यहाँ पे देखिए ये जो है ना, ये, ये जो चीज़ आपको दिख रही है, ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ देखिए, अगर ये टू को मैं ऊपर भेजूँ तो ये two angle R O S बन जाएगा। यहाँ पे क्या बन जाएगा, half of Q O S minus P O S, sorry half तो वहाँ चला गया ना, अगर मैं टू को वहाँ भेजूँ तो ऐसे बन जाएगा। इसका मतलब मेरे को आर ओ एस दो बार चाहिए, आर ओ एस मेरे को दो बार चाहिए, ठीक है, मुझे क्यू ओ एस चाहिए, मुझे पी ओ एस चाहिए, ठीक है। इन्हीं में से निकालना है, इन्हीं में से, इन्हीं में से निकालना है। इन दोनों को इस अंदाज में कन्वर्ट करना है कि हमें आर ओ एस मिल जाए दो बार। तो पी ओ आर को अगर मैं आर ओ एस में बनाना चाहूँ तो कैसे बनाऊंगा, बहुत सिंपल है, P O S plus S O R, देखो पी ओ एस है भी यहाँ पे, ठीक है, तो इसको बना लेते हैं पहले। कैसे बनाएंगे देखिए, P O S plus R O S, P O S plus R O S एक ही बात है ना। तो पी ओ आर को मैं क्या लिख दूंगा, angle P O S plus angle R O S. अब देखिए Q O R, Q O R, तो क्यू ओ आर को मैं क्या लिख सकता हूँ सर? आप बोलोगे सर क्यू ओ आर को तो कुछ लिख नहीं सकते, लिख सकते हैं, मुझे आर ओ एस को इसमें इंक्लूड करना है। तो क्या मैं क्यू ओ आर एस को, देखो ये ऐसे है, ये क्यू है, ये ओ है, ये आर है, तो क्या मैं क्यू ओ आर को एक लाइन ऐसे जा रही है S O S, R O S बन गया। देखो मुझे इसको लिखना है, इसको क्या मैं ऐसे नहीं लिख सकता, पहले मैं लिख दूँ पूरा एस ओ क्यू, देखो एस ओ क्यू है भी कहीं ना कहीं होगा, देखो ये रहा S O Q, Q O S बोल दो, S O Q O S, मैं पूरा ये लिखता हूँ क्यू ओ एस, उसमें से मैं आर ओ एस को निकाल दूँ, मतलब पहले मैंने क्या लिखा, देखो मैं इसको Q O S minus R O S, समझो क्यू ओ एस ये रहा पूरा, इसमें से माइनस कर दो आर ओ एस, मतलब इसमें से इतना हिस्सा माइनस कर दो तो क्या बचेगा, R O Q, R O Q या फिर क्यू ओ आर, यही बचेगा ना, सिंपल सी बात है। तो क्यू ओ आर को हम ऐसे लिख सकते हैं, इसका मतलब चलिए कैसे लिखेंगे हम इसको, क्यू ओ आर को लिखेंगे हम Q O S angle Q O S minus angle R O S. दोबारा देख लीजिए, क्यू ओ एस में से आर ओ एस को माइनस कर दिया, हमारा आर ओ क्यू बचा बस, ठीक है, आर ओ क्यू बचा या क्यू ओ आर बचा, एक ही बात है, ठीक है। अब देखिए R O S R O S, एक जगह प्लस की जगह माइनस है तो कटेगा नहीं, ये बस सोचना कि सर इक्वल टू का साइन है एक जगह यहाँ पे और यहाँ पे आर ओ एस कटेगा नहीं कटेगा, क्यों? तब कटता है जब दोनों जगह या तो माइनस का हो या तो प्लस का हो, एक जगह प्लस का है एक जगह माइनस का, कटेगा नहीं। हम इसको बॉर्डर पार करा लेंगे, इस वाले आर ओ एस को यहाँ पे ले आओ, एंगल आर ओ एस, इसको भी यहाँ पे ले आओ, plus angle R O S, यहाँ पे पहले से है क्यू ओ एस, इसको यहाँ लेकर आओ, so minus angle P O S, ऐसा बन गया। अब देखिए Q O S P O S लग रहा है ना ऐसा, इसको लिखिए, ये क्या हो गया, दो angle R O S equals to angle Q O S minus angle P O S, इतना हो गया। अब देखिए आर ओ एस को आप यहीं पे लिखिए, दो को बॉर्डर पार कराइए, तो दो जब बॉर्डर पार करेगा इस पूरे के डिवाइड में आएगा, कैसे देखो ऐसे, Q O S minus angle P O S divided by two, ऐसे आएगा, जिसको आप कैसे लिख देंगे, जिसको आप ऐसे लिख देंगे, डिवाइड को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, ये टू है ना, तो बेसिकली इसको वन बाय टू और ऐसे भी तो लिख सकते हैं इसको, Q O S minus angle P O S, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे इसको आप ऐसे लिख सकते हो, क्योंकि दो डिवाइड में, यहाँ पे भी दो डिवाइड में, जब इसको आप अंदर से मल्टीप्लाई करोगे तो नीचे, नीचे दो आएगा, नीचे दो आएगा, बेसिकली सेम है। नाइन्थ क्लास में हो, मैं उम्मीद करता हूँ आपको इतना समझ में आता होगा, ठीक है। जब आपने इस टू को बॉर्डर पार कराया तो टू यहाँ पे मल्टीप्लाई में था, बॉर्डर पार करके डिवाइड में गया, और जब डिवाइड में जाएगा तो पूरे के डिवाइड में जाएगा ना, किसी एक की तो नहीं जाएगा। अब पूरे के डिवाइड में है तो बेसिकली मैंने टू जो नीचे था ये टू मैंने नीचे लिख दिया है, ऊपर कुछ नहीं तो ऊपर वन होगा, बेसिकली मान लीजिए वन है, ऊपर मैंने वन ले लिया, नीचे टू है, तो इसको लिखो ऐसे लिखो ऐसे लिखो, एक ही बात है। तो यहाँ पर लिख दोगे हैंस प्रूव्ड, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका।